प्रस्तुते कारे करेम कलश श्रोताओं नमस्कार कलश के इसंक में आपका स्वागत श्रोताओं अजगर वजाहत हिंदी साहित्य के क्षेत्र में महत्वपूर्ण कहानिकार एवं नाटककार के रूप में मान्य है इन्होंने कहानी नाटक उपन्यास यात्रा वृत्तान त फिल्म तथा चित्रकला आदी विभिन नक्षेत्रों में महत्वपूर्ण रचनात्मक योगनान दिया है उनके पूर्ण प्रवास पर हमने उनसे बातचित की तो आईए सुनते हैं अजगर वजाहत से ली गई भेटवारता भेट करता है धनाश्री हेब्रिकर आज हमारे बीच उपस्तित है मशूर लेखक अजगर वजाहत उनकी कलम सितारों के रह गुजर से गुजरती है और तारीक की सफे पर अपने यादगार नकुष छोड़ जाती है या यूँ कहूं सितारे उनकी चमक में समाना चाहते है मगर वो आखे फलक को सितारा करती है कलम की दुनिया के एक बेहद अनमोल सितारे शांत सौम में स्वभाव के जिन्होंने कलम की दुनिया में बनाया एहम मकाम अजगर वजाहत साहब अजगर वजाहत सर्गो 2010 का श्रेष्ठ नाटक कार सम्मान हिंदी अकादमी द्वारा प्राप्थुआ 2012 में आचार्य निरंजन नात सम्मान प्राप्थुआ संगीत नाटक अकादमी सम्मान हिंदी अकादमी का सर्वोच शला का सम्मान भी प्राप्थुआ विद्वान लेखक, विचारवंत, भाशा विशेशग्य, सवेधन शील चत्रकार, ऐसे बहु आयामी अजगर वजाहत जीवन के किस मोड पर आपने लेखन का सफर शुरू किया और आपकी क्या प्रिर्णा थी? देखिए बात काफी पुरानी है, ये शायद 1962-63 की बात है, जब मैं छात्र था, पढ़ता था यूनिवर्सिटी में, और उसके बाद ही उसी दौरान लिखना शुरू किया, और तब से लेकर अब तक, कुछ अंतराल तो बीच में आये, लेकिन लिखना जारी रहा, तो पहला नाटक मेरा 1963 में लिखा गया था, जो उस समय की एक बड़ी प्रतिश्ठित पत्रिका में छपा था, ये एक वेंग नाटक था, इस वेंग नाटक लिखने के बाद फिर मैं दिल्ली आ गया, और दिल्ली में फिर नाटक लिखने का सिलसला जारी हुआ, तो इस तरह से शुरुवात के बारे में जो आप पूछ रही हैं, तो शुरुवात ऐसे हुई, आपके नाटक पर फिल्में भी बनने जा रही है, ऐसी चर्चा है सर, तो वो कौन से नाटक है और उनके क्या विशे है, देखिए मेरा एक नाटक है, जिस का नाम है, जिस लाहोर ने देख कि जिसने हाई कल्चर, जो सु संस्कृत व्यक्ति नहीं है, वो उसका जन्मी नहीं हुआ है, तो ये बहुत एक तरह से लोक प्रिये नाटक है, जिसके सेक्णों शो हो चुके हैं, भारत में और भारत के बाहर, इसी नाटक के ओपर राजकुमार संतोशी ने स्क्रिप्ट त हूँ, इस पर वो एक फिल्म बनाना चाहते हैं, इस नाटक पर, और दूसरा नाटक है मेरा गोटसे-at-gandhi.com, इसके उपर भी वो बनाना चाहते हैं फिल्म, तो ये दो नाटक हैं, जिनके उपर फिल्म बनने की योजना है, और आशा है कि निकट भविश में फिल्म में इ सर, आपने जिस लाहर नहीं देख्या, और जम्याई नहीं इस नाटक के बारे में बताया, सर, ये नाटक पाकिस्तान में बैन किया गया, तो बतोर लेखक जब ये नाटक दुनिया के किसी हिसे में बैन किया जाता है, आपको क्या लगा था और आपके इस मामले में क्या वि बैन करने के पीछे कारण क्या है पहला कारण वताया था उन्होंने कि लेखक जो है वो भारत का है भारती है ये एक मुर्खता पूर्ण बात है क्योंकि लेखन और लेखक जो है वो पूरे संसार का होता है वो किसी एक देश का नहीं होता अब जिसे टैगोर हैं टैगोर भारत में पैदा हुए लेकिन पूरे विश्व के लेखक हैं इसी तरह से लेखक को आप उसके सीमाओं में बांध नहीं सकते दूसरी उनकी आपती ये थी कि इस नाटक में जो बूरी औरत की भूमिका है जो हिंदू बूरी औरत है वो बहुत ही सर्थक है वो बहुत ही पॉजिटिव है तो इसको लेकर के उनको आपती थी तीसरी आपती उनको ये थी कि मौलवी की हत्या हो जाती है तो वो उसको मानते थे शायद ये इसलाम की हत्या जैसी चीज़ है लेकिन निश्चित रूप से आप जानते हैं कि रचना में नाटक में जो हत्या है वो हत्या नहीं होती है बलकि वो एक प्रकार से विचार को और मस्बूती से सामने लाने का प्रयास होता है तो इस कारण किया गया लेकिन मैं आपको ये भी बताऊं कि पाकिस्तान में बैन होने के बाद भी ये वहाँ जर्मन इंफर्मेशन सेंटर में खेला गया और वहाँ के समाचार पत्रों में जो समीक्षाएं छपी हैं वे बिलकुल वैसी समीक्षाएं थी जैसे भारत में हिंदुस्तान टाइमस में, टाइमस इंडिया में और इंडियन एक्सप्रेस में छपी थी मतलब ये कि वहाँ भी इस नाटक को तुतना ही पसंद किया गया जितना यहां किया गया था सर एक बड़ा दिल्चस्प किस्सा है जब हभीम तनवीर जी के निर्देशन में इस नाटक का पहली बार मंचन होने जा रहा था तब जो बुढ़ी औरत का किरदार है वो किसी मेल अक्टर यानि एक मर्द अक्टर ने निभाया था तो आपको यह जानकर कैसा लगा और आप उसको एक अच्छा एक्सपिरिमेंट मानते हैं देखिए हभीब तनवीर साब बड़े इन्नोवेटिव और बहुती गहन डिरेक्टर थे तो उन्होंने इस रोल को बूड़ी औरत का जो रोल है बहुत सोच समझ के गिरीश धमीजा को दिया था गिरीश धमीजा उनके रेपेटरी में एक्टर थे आजकल वो बंबई में हैं तो उनका मानना था हभीब साब का कि एक बूड़ी पंजाबी औरत की आवाज इतनी भारी हो जाती है कि वो लगभग आदमी के आवाज जैसी बन जाती है तो इसलिए अगर आदमी पुरुश बोलेगा समवाद तो उसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है दूसरी बात यह है कि गरिश धमीजा की जो कद और काठी थी पूरी और पंजाबी भाशा पर जो उनका कमांड था वो स्वेम पंजाबी थे तो इन सब के चलते हभीब साब को ये लगता था कि ये रोल वो बहुत अच्छी तरह निभाएंगे और वास्तों में ऐसा हुआ उन्होंने इस रोल को बहुत सफलता से किया दर्शकों ने बहुत पसंद किया और लगातार श्री राम सिंटर की रेपेटरी ये नाटक करती रही और उसमें गिरिश धमीजा जो है वो मा की भूमी का निभाते रहे इसके बाद लेखन कैसे आगे बढ़ता गया देखिए दिल्ली आने के बाद फिर मेरे लेखन में कई मोड आये मैंने दिल्ली में कहानिया लिखना फ्रू किया वो कहानिया फिर अच्छी बड़ी पत्रिकाओं में छपनी लगी कहानिया लिखते लिखते एक समय ऐसा आया कि जब मुझे एक विशे मिला नाटक लिखने के लिए तो पहला नाटक तो मैंने लिखा था जब मैं छात्र था लेकिन दूसरा नाटक लिखा मैंने जब मैं जामिया में पढ़ाने की नौकरी करने लगा था और अध्यापक हो गया था तो ये दूसरा नाटक जो है वो उस समय लिखा ये एक लोग कथा के उपर अधरित था और इसका नाम था इन्ना की आवाज तो ये नाटक को फिर वहाँ जो नेशनल स्कूल अफ ड्रामा है उसके छातरों ने मिलके किया था और अनिल चौधरी नाम के निर्देशक थे उन्होंने इसको निर्देशित किया था तो ये मेरा पहला नाटक था जो दिल्ली में बड़े अस्तर के उपर प्रदर्शित हुआ उसके बाद फिर कहानिया लिखने का दोर शुरू हो गया फिर कहानिया लिखता रहा और कुछ साल के बाद मैंने ये सोचा है कि अब मैं उपनियास लिखने की कोशिश करूँ तो मैंने दो उपनियास जो है वो अभ्यास के लिए लिखे कि मैं धीरे धीरे कैसे सीखों उपनियास लिखना तो वो अभ्यास था मेरा जिनको मैंने छपवाया नहीं वो ऐसा लगा कि एक्सरसाइज है तो उसको एक्सरसाइज के रूप में लिखा उसको लिखने के बाद फिर जो मेरा मेजर उपनियास बड़ा आया जिसकी काफी चर्चा हुई और जिसके दूसरी भाशाओं में अनुवाद भी हुए है उस उपनियास का नाम है साथ आस्मान साथ आस्मान जो है वो तीन सो साल की कहानी है जो अपने अंदर बहुत से पात्रों को बहुत से स्थितियों को, बहुत से परिवर्तनों को, बहुत से सामाजिक आंदोलनों को, बदलती हुई राजनीती को, ये सब अपने अंदर वो उपन्यास समेटे हुए है, तो ये उपन्यास प्रकाशित हुआ, राज कमल ने इसको छापा, ये 1980 के आसपास प्रकाशित हुआ उसके बाद फिर दुबारा एक विशय हात में आया हो ये सोचा कि अब नाटक लिखें तो नाटक उपन्यास और कहानी ये तीनों विधाएं जो हैं वो लगभग साथ साथ चलती रहें कोई ऐसा नहीं हुआ कि एक विधा पुरी तरह छोड़ के मैंने दूसरी विधा में जो मैंने लिखा वो एक राजस्थान की लोकता प्राधारित था इसका नाम था वीर गती ये एक राजस्थान की लोकता थी जिसको विजय दान देथा ने संकलित किया था इसका पहला नरदेशन जो किया एमके रहना ने किया एमके रहना ने इसका पहला शो किया और इसमें चुंकि ये म्यूजिकल है तो इसका बड़ा अच्छा संगीत कंपोज हुआ इसके गाने कंपोज हुए और इसके काफ़ी शो दिल्ली में हुए और इतने सालों के बाद अब भी कुछ ग्रूप ऐसे हैं जो इसका नाटक का शो करते है तो इस नाटक को लिखने के बाद फिर कहानी लिखना शुरू हुआ तो यही सब चलता रहा इस बीच और यह समझ लीजिए के 1985 नबे तक यह काम होता रहा लेखन का नाटक में फिर मेरी रूची जादा बढ़ गई तो मैंने उसके बाद और दूसरे नाटक लिखे जिसमें के प्रिसेज नाटक जो लोग पर यह हुआ वो यह है जिस लाहूर नहीं देखिया वो जमिय ही नहीं सर नुकड नाटक भी आपने लिखा उसके उपर कुछ प्रकाश डाले नुकड नाटक जो है वो एक प्रकार का छापामार प्रितिक्रिया है जैसे कि आपने गली के नुकड नाटक किया और मंडली आगे बढ़ गई फिर कहीं किया फिर मंडली आगे बढ़ गई तो यह एक ऐसी प्रक्रिया है कि जो थोड़े देर के लिए शुरू होती और फिर समाप्त हो जाती नुकर नाटकों का अंदोलन जो है हिंदी प्रदेशों में शुरू हुआ था सन सत्तर के आसपास सन सत्तर के आसपास सर्वेश्वर धयाल सकसेना का नाटक बकरी और दूसरे लोगों के रमेश उपाध्याय का नाटक था मैंने भी कुछ नाटक लिखे और जन नाट मंच नाम की एक संस्था बनी थी जो इस नाटकों को करती थी उसमें कविता नाकपाल जो है वो उन नाटकों को नरदेशन करती थी बाद में सवदर हश्वी ने भी करना शुरू किया और नुकोर नाटकों में मेरा सबसे चर्चित नाटक जो है वो है सबसे सस्ता गोश्ट ये सद्भाव के उपर नाटक है ये धार्मिक सद्भाव के उपर है ये धार्मिक समन्वे के उपर नाटक है ये बताता है कि किस प्रकार से मनुश्यता मनुश्य और मानवी संबंध जो तो ये नाटक के लगभग 5,000 से अधिक शो हुए हैं विभिन भाशाओं में और विभिन प्रंकर्मियों दोरा, इसके बाद और भी नुका नाटक लिखे, तो मेरे कुल 14 या 15 नुका नाटक हैं, उनका एक संकलन प्रकाशित हुआ है. सर, हिंदी नाटक को लेकर आज क्या स्थिती है और क्या ये स्थिती आपको लगता है कि भविश में और अच्छी होगी? देखे, हिंदी नाटक की आज स्थिती ये है कि उसका छेत्र व्यापक हो रहा है, छेत्र व्यापक हो रहा है का मतलब है कि वो दिल्ली और हिंदी प्रदेशों की राजधानियों से बाहर निकल रहा है, जैसे लखनौ, भोपाल, जैपूर या शिमला, इन प्रांतिये राज इन शेहरों में पहले हुआ नहीं करता था तो इस तरह हम कह सकते हैं कि हिंदी नाटक का जो छेतर है वो व्यापक हो रहा है वो फैल रहा है जहां तक विश्यों का सवाल है हिंदी नाटक में ऐसे विश्यों आ रहे हैं जो पहले नहीं थे उधारन के लिए इस्तरियों की समस् ये सारे के सारे विशय जो हैं ये हिंदी नाटक में आ रहे हैं और हिंदी नाटक के अभिनेता और नर्देशक ये भी चुंके युवा लोग हैं इसलिए ये युवाओं की समस्याओं को भी नाटक में लाने का पूरा प्रयास कर रहे हैं तो आज हिंदी किनाटक अपने सुरूप में, अपनी प्रिस्तुती में आगे बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है और निश्चित रूप से ये बहुत जल्दी इसका रूप और अधिक व्यापक हो जाएगा सर आप केवल सामप्रदाइक सद्भाव इस विशे पर लिखना पसंद करते हैं कि अलग-अलग विशेओं पर भी लिखना पसंद करते हैं देखिए सामप्रदाइक सद्भाव एक बहुत ही प्रमुख और बड़ा विशे है मेरी रचनाओं में क्योंकि मेरा मानना ये है कि लेखक जो है अपने समाज के प्रिती और समाज की उन्नती के प्रिती और समाज में सद्भाव के प्रिती कमिटेड होता है उसका काम होता है कि वो समाज को एक दिशा दे, समाज को एक डिरेक्शन दे और भारत का हमारा समाज जो है ये आप जानते हैं कि विविधिता में एकता का समाज है हमारे देश में जो विविधिता है उसमें एकता होनी आवश्यक है तो इस कारण हम लोग सांपरदाइक सद्भाव को बल देते हैं कि आपका धर्म कोई हो सकता है, जाती कोई भी हो सकती है लेकिन उसके बीच में एक सद्भावना होनी चाहिए उसके बीच में अच्छे विचार होने चाहिए एक दूसरे को सहन करने की नहीं बलके अप्रिशेट करने की ताकत होनी चाहिए आपके हमारे विचार अलग हो सकते हैं लेकिन उसका ये अर्थ नहीं है कि हम एक दूसरे को पसंद न करें हम विचारों की भिनता के बाद भी एक दूसरे के प्रेती सद्भाव बना सकते हैं, तो यह जो हमारी राष्टी चिंता है, तो इस राष्टी चिंता को अपने साहित का विशह मेंने बनाया है, और बहुत सी रचनाएं इस पर केंद्रित हैं. सर, हिंदी नाटक को लेकर आज क्या स्थिती है और क्या ये स्थिती आपको लगता है कि भविश में और अच्छी होगी? देखे हिंदी नाटक की आज स्थिती ये है कि उसका छेत्र व्यापक हो रहा है. छेत्र व्यापक हो रहा है का मतलब है कि वो दिल्ली और हिंदी प्रदेशों की राजधानियों से बाहर निकल रहा है. जैसे लखनौ, भोपाल, जैपुर या शिमला इन प्रांतिय राजधानियों से आगे बढ़ा है हिंदी नाटक और उन शहरों तक आया है जिन शहरों में पहले हुआ नहीं करता था तो इस तरह हम कह सकते हैं कि हिंदी नाटक का जो छेतर है वो व्यापक हो रहा है वो फैल रहा है, जहां तक विशियों का सवाल है हिंदी नाटक में ऐसे विशय आ रहे हैं जो पहले नहीं थे उदारन के लिए इस्तरियों की समस्य आए, उदारन के लिए बच्चों का जीवन, उदारन के लिए पारिवारिक समस्य आए ये सारे के सारे विशय जो हैं ये हिंदी नाटक में आ रहे हैं और हिंदी नाटक के अभिनेता और नर्देशक ये भी चुंके युवा लोग हैं इसलिए ये युवाओं की समस्याओं को भी नाटक में लाने का पूरा प्रयास कर रहे हैं तो आज हिंदी किनाटक अपने सुरूप में, अपनी प्रिस्तुती में आगे बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है और निश्चित रूप से ये बहुत जल्दी इसका रूप और अधिक व्यापक हो जाएगा. सर आप अलग-अलग पुरसकारों के समीतियों पर भी है, उसके बारे में हमें कुछ बताईए. अच्छी सैसे अवार्ड हैं जो दिये जा रहे हैं और ये सब अवार्ड सीनियर राइटर्स से मश्विरा करके, उनके साथ बात्चीत करके, उनकी कमेटियां बना करके, तई किया जाता है कि ये अवार्ड किसको दिये जाएं. तो जिसको ये अवार्ड दिया जाता है, वो एक परकार की उसको मानेता मिलती है कि उसका लेखन जो है, वो अच्छा है और बड़े लेखकों ने और विद्वानों ने उस लेखन को सराहा है. तो इस तरह की एक अवार्ड कमेटी है जो ग्यानपीठ द्वारा गठित की गई है, तो इस आप जानते हैं कि देश का सबसे बड़ा समान जो है, वो ग्यानपीठ परुसकार है, तो इस चैन समिती का एक सदस से मैं रहा हूँ, ये समिती तीन वर्षों के लिए होती है, ती और कहीं कोई बात रह न जाए, इसलिए ये समिती बदलती रहती है, तो ये समिती दूसरी समितीयों के अधार पर जैसे उनकी भाषा की समितीया है, माले जे मराठी भाषा की समिती है, तेलगू की है, कन्नड की है, मलियालम की है, तो ये भाषा की समितीयां जो है संस्तूत करती हैं वो Central Committee के बाद आती हैं तो Central Committee फिर उनको देखकर ये निर्नाय लेती है कि किस भाष्या के किस लेखक को इस वर्ष ये ग्यानपीट प्रुसकार मिलना चाहिए तो ये एक बड़ी पारदर्शी और बड़ी एक निश्पक्ष किसिम की प्रक्रिया है जिसके तहत भारत क सबसे बड़ा सहित्यक समान दिया जाता है सर इस वक्त हिंदी सहित्य को लेकर कैसा काम हो रहा है आप के इस पर क्या विचार है दिके हिंदी सहित्य का छेत्र अब बहुत व्यापक हो गया है आप जानती है कि हिंदी बोलने वालों की संख्या पचास करोड के लगभग है त और भारत के लगभग सभी प्रांतों में ये समझी और बूली जाती है पहले ये था कि इसका लेखन केवल हिंदी छेतरों में ही होता था लेकिन अब इसका लेखन हिंदी छेतरों से बाहर हो रहा है मतलब ये कि ऐसे प्रदेशों में हिंदी लेखन हो रहा है जहां हिंदी कम बोली जाती है उधारण के लिए करनाटक है उधारण के लिए केरल है उधारण के लिए तामिल नाडू है उधारण के लिए महराष्ट है इन प्रांतों में भी हिंदी लेखन शुरू हुआ है तो इसका मतलब यह है कि हिंदी लेखन व्यापक हो रहा है हिंदी की पत्रिकाएं और हिंदी के समाचार पत्र आप जानते हैं कि विश्व का आज सबसे बड़ा समाचार पत्र जो है वो एक हिंदी समाचार पत्र है जिसकी प्रिसार संख्या विश्व के किसी भी अख़ार से अधिक है तो इस तरह से हिंदी जो है वो विश्व की एक प्रमुक भाशा बन चुकी है जिसमें लेखन और प्रकाशन प्रकाशन की स्थिती में बताऊं कि हिंदी में 20,000 पुस्तकें प्रती दिन छपती है प्रती दिन का एवरेज आता है तो इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब यह हुआ कि लेखन बड़े अस्तर पर हो रहा है प्रकाशन हो रहा है लोग पढ़ रहे हैं पुस्तकें बिक रही हैं लोग खरीद रहे हैं तो इस प्रकार से ये हिंदी साहित का छेत्र व्यापक हो रहा है। और सर जहां तक नाटकों का सवाल है, हिंदी नाटकों का सवाल है, कई बार ऐसा देखने में आता है कि कई बार ओरिजनल वर्क से जादा ट्रांसलेटेड वर्क को लोग करना पसंद करते हैं। तो इस स्विषय में आपके क्या विचार हैं। देखिए हिंदी में मूल नाटक भी लोग करते हैं, अनुवाद भी करते हैं। और अनुवाद हिंदी में इसलिए बहुत आसानी से सुिकार किये जाते हैं। कि हिंदी अपने आपको राजभाशा मानती है। ओउ ये कहती है कि अगर कोई कन्नड में अच्छा नाटक लिखा गया, या कोई मराठी में अच्छा नाटक लिखा गया तो ये हमारा अधिकार बनता है, ये हमारा फर्स भी बनता है कि हम उसको हिंदी में करें। क्योंकि हिंदी के माध्यम से वो बहुत बड़े लोगों के सामने आ पाएगा, उसका जो छेत रहे बड़ा वयापक हो जाएगा, तो इसलिए अनुवाद किये हुए नाटक भी होते हैं, और मूल नाटक भी हिंदी में होते हैं, दोनों किये जा रहे हैं। सर आप लेखक के साथ साथ एक सवेदनशील चितरकार भी है, आपने समाज में जाकर सामाजिक काम भी किया है, तो एक लेखक होने के नाटे आपने इन ख्षेतरों को किस प्रकार देखा? लेखक के लिए जरूरी है कि वो अपने समाज को समझे, और समाज को समझने के लिए जरूरी है कि समाज के साथ जोड़े, समाज के साथ उसकी सनलगनता हो, तो मैंने जहां जहां मौका मिला, मैं आदिवासी छेतरों में भी गया, मैं पिछड़े हुए आलाकों में भी गया मैं ऐसी एक्टिविटीज में भी शामिल रहा जिन में मुझे समाज को समझने का उसर मिले तो इस तरह से मैंने बच्चों के जीवन को महिलाओं के जीवन को बूढे लोगों के जीवन को समझने की कोशिश की और उनके उपर लिखा तो मेरा जो अनुभो संसार है उसको बढ़ाने के लिए ये आवश्यक था कि मैं अपने केवल मैं सीमित न रहा हूँ बलकि एक प्रकार की व्यापकता है तो वो व्यापकता जो है उसने लेखन को भी इन्रिच किया है और मुझे भी बहुत सी जानकाईयां मिली सर आपके अपने लेखन में से आपका सबसे पसंदीदा उपन्यास या आपकी सबसे पसंदीदा कहानी कौन सी रही देखिए अपने लेखन में सर्व स्रेष्ट चुन्ना लेखक के लिए थोड़ा कठिन काम है क्योंकि जैसे मान लीजे कि वो रचनाये जह हैं वो हमारे बच्चे हैं अब आपसे कहा जाए कि कौन सा बच्चा आपको ज़्यादा प्री है तो आपके लिए बड़ा कठिन सवाल हो जाएगा कि आप क्या उत्तर देंगे ये ज़रूर उत्तर दे सकते हैं कि कौन सा बच्चा दूसरों को ज़्यादा पसंद है कौन सा आपका बच्चा ऐसा है जिसको दूसरे लोग ज़्यादा पसंद करते हैं तो मैं आपको बता सकता हूँ कि मेरा एक उपनियास है साथ आसमान ये लोगों को बहुत पसंद आता है मेरा एक यात्रा संस्परण है चलते तो अच्छा था ये इरान के बारे में है इसको लोग बहुत पसंद करते हैं मेरा एक नाटक है जिस लहोर नहीं देखिया वो जम्याई नहीं उसको लोग बहुत पसंद करते हैं तो ये तीन ऐसी चीजें हैं जिनको लोग ज़्यादा पसंद करते हैं तो लोगों के पसंद करने के आधार पर मैं भी पसंद करता हूँ क्योंकि लोगों की इक्षाओं को सम्मान करना तो हमारा काम होना चाहिए, तो यह है। सर आपने अभी बताया कि आपने यात्रा से जोड़ा हुआ एक वरणन लिखा तो यात्रा सर आपकी स्विजरलेंड के बुड़ा पेस्ट में भी हुई वहां पर आपने शायद अध्यापन कारे किया तो वहां का अनुभव संक्षिप में हमसे बाटिये देखिए मैं अपने आपको लेखक के साथ साथ एक परियटक भी मानता हूं और मैं मानता हूं कि मैं सोशल टूरिस्ट हूं मेरी यात्राओं का मकसद ही होता है कि मैं केवल इमारतों को न देखूं बलके लोगों को समझूं समाज को समझूं समाज के अंदर क्या अगतिविधियां हैं उनको वा कपेश्ट में भारत सरकार की ओर से बेजा गया था वहां हिंदी पढ़ाने का काम करता था मैं लोकल विश्वध्याले में जो ओतवोष लोरंज यूनिवसिटी वहां की है तो बड़े रोचक अन्भव हुए और वहां के एकडेमिक जगत की पूरी गंभीरता देखने के कितना श्रम करते हैं कितनी मेहनत करते हैं वहां भी मैंने नाटक देखे वहां कुछ मेरी रचनाओं का उनकी भाशा में अनुवाद भी हुआ तो इस प्रकार से वहां की यातरा फिर वहां से योरप की पूरी यातरा की वहां से नार्थ अमेरेका की भी यातरा की तो यातरा का और लिखने का भी बड़ा गहरा संबंद है सर आपने अपना कीमती समय हमें दिया और हमसे धेर सारी बातचीत की इसलिए मैं आपका धन्यवाद करती हूं बहुत-बहुत आभार आपकर अभी आपने धनश्री है बेकर द्वारा ली गई भेट वारता सुनी इसे के साथ अस्तुती देवकी कुलकरणी